नमस्कार, मेरा नाम है मृणाल आनंद माहुरकर। आज मैं आपको एक कहानी सुनाने वाली हूँ। उसका नाम है घमंडी पेड़। एक बार एक आम का पेड़ था और एक अंजीर का पेड़ था। आम का पेड़ स्वभाव से ही हंसमुख था। जो भी चिड़िया आती थी उनको उनको वो खुद के डाली पे उनका घोंसला बनाने देता था। और और जो लोग आते थे उसके छाया में सोने, उनको वो ठंडी ठंडी छाया देता था। और जो पक्षी आते थे वो उन वो पक्षी उसके लिए सुरेल गाना गाते थे और जो आम का पेड़ है उसके साथ नाचने लगता था। और जो चिड़िया आती थी उसके डाली पे बैठ के उसके आम चुगने आती थी। और जो अंजीर का पेड़ था वो स्वभाव से बिल्कुल भी हंसमुख नहीं था, वो घमंडी था। वो एक भी चिड़िया को अपने अपने डाली पे उसका घोंसला नहीं बनाने देता था। और जो भी लोग आते थे उनको वो अपनी छाया में सोने नहीं देता था, उन पे सूखे पत्ते डालता था। और इसलिए एक भी चिड़िया उसके लिए सुरेल सा गाना नहीं गाने आती थी। एक बार मधुमक्खी की रानी आई और उसने देखा, ओ, ये अंजीर का पेड़ तो बहुत ही उचित है हमारे छत्ते के लिए। और जो अंजीर का पेड़ है वो बोला, किसने कहा कि तुम मेरे ऊपर अपना छत्ता बना सकती हो? मुझे तुम्हारा वो चिपचिपा शहद नहीं चाहिए मेरे डालियों पे, और तुम दिन भर भन बनाती रहोगी। और और आम का पेड़ बोला, अरे अंजीर, वो तो बस तुम्हारे ऊपर अपना छत्ता बनाना चाहती है। और जो अंजीर का पेड़ है वो बोला, मैं क्यों बनाने दूं लेकिन। और वो जो अंजीर का पेड़ बोला, तुम जाके आम के पेड़ के ऊपर अपना छत्ता बना लो। और आम के पेड़ ने उन मधुमक्खियों को पुकारा और मधुमक्खियां आके उसके ऊपर छत्ता बनाने लगी। और जो रा, रानी मधुमक्खी है वो बोली, तुम्हारे ऊपर से कितनी अच्छी सुगंध आती है। और जो आम का पेड़ है वो बोला, धन्यवाद महारानी।
और एक बार दो लकड़हारे आए और उनने देखा, ओ ये आम का पेड़ बहुत ही उचित है हमारे घर बनाने के लिए। और एक लकड़हारे ने देखा, ए देख, इस आम के पेड़ पे मधुमक्खी का छत्ता है, अगर हम इस आम के पेड़ को काटेंगे तो मधुमक्खी आकर हमें काट लेगी। और वो बोले, हम कौन सा दूसरा आम का पेड़ ढूंढ लेंगे। और वो थोड़े से आगे गए और उनको अंजीर का पेड़ मिला। और और वो बोले, हाँ ये पेड़ उचित है। और वो बोले, हम इसके निचले हिस्से से इसको काटना शुरू करते हैं। और जो अंजीर का पेड़ है उसको बहुत ही दुखने लगा और वो बोलने लगा, आ आ मेरे कोई मदद करो, आ मेरे कोई मदद करो। और जो आम का पेड़ है वो देख रहा था और उसने आम के पेड़ ने सोचा, अरे हमें तो अंजीर के पेड़ की मदद करनी चाहिए। और जो आम का पेड़ है उसने मधुमक्खियों को पुकारा और जो और आम का पेड़ बोला, मधुमक्खियों तुम हमें आम के पेड़ को बचाना चाहिए। और मधुमक्खियों की रानी बोली, लेकिन आम के पेड़ वो उसने तो हमें खुद के ऊपर छत्ता नहीं बनाने दिया और वो सारे चीजों को, सारे जंगल के प्राणियों को दुखी दुखी करता है, तो फिर हम उसकी मदद क्यों करें? और आम का पेड़ बोला, मधुमक्खी की रानी, ऐसा नहीं होता, जब अंजीर के पेड़ ने हमसे बुरा व्यवहार किया हो तो हम भी उससे वो बुरा व्यवहार करें। हमें तो सबकी मदद करनी चाहिए, उसने भी हमसे बुरा व्यवहार किया हो तो। और और मधुमक्खी की रानी बोली, ठीक है, तो हम अंजीर के पेड़ की मदद करते हैं। और मधुमक्खी बोल और मधुमक्खी ने सब मधुमक्खियों को पुकारा, आ जाओ सारे मधुमक्खियों, हमें अंजीर के पेड़ की मदद करनी है। सारे मधुमक्खियां उड़कर आए और उन दोनों लकड़हारों को काटने लगे। और जो एक लकड़हारा बोलने लगा, अरे चलो हम यहाँ से भागते हैं, मधुमक्खी हमें काट रही है। और जो दूसरा लकड़हारा बोला, मुझे तो सुनाई नहीं दे रहा, चिल्लाना बंद करो। और इससे करके वो दोनों भी भागने लगे। और जब वो भागे तब वो जो अंजीर का पेड़ है वो शर्मिंदा हुआ।
माफ करना मधुमक्खियों, मैंने तुमसे बुरा व्यवहार किया। और मधुमक्खियां बोली, अरे तुम हमारा मत शुक्रिया अदा करो, तुम तो आम के पेड़ का शुक्रिया अदा करो। और जो और जो अंजीर का पेड़ है वो बोला, सचमुच? और मधुमक्खियां बोली, हाँ सच्ची में, आम के पेड़ ने ही हमें मनाया कि हम तुम्हारी मदद करें। और जो अंजीर का पेड़ है उसने आम का शुक्रिया अदा किया और वो बोला, अब मैं कभी से घमंडी नहीं हूँगा। और दूसरे दिन से आम का पेड़ और अंजीर का पेड़ दोनों दोस्त हो गए। अंजीर का पेड़ अब कभी भी घमंड नहीं करता था। जो जो चिड़िया आती थी उसके डाली पर बैठती थी, उनको वो बैठने देता था अंजीर का पेड़। और आम का पेड़ भी हंसमुख था और फिर अंजीर का पेड़ भी हंसमुख था। तो दोस्तों, हमें इससे क्या सीख मिलती है कि जो हमसे बुरा व्यवहार करे तो हमें हमें उसकी मदद करनी चाहिए। ऐसा नहीं होता कि जब दूसरा हमसे बुरा व्यवहार करे तो हमें भी उससे बुरा व्यवहार करना चाहिए। धन्यवाद।